राइट, सो कंटिन्यू करते हैं हमारी चैट एप्लीकेशन की सीरीज़ को, और आज हम उसके अंदर देखने वाले हैं कि कोई बंदा अगर अपना अकाउंट बना लेता है सक्सेसफुली, ठीक है, तो वो कौन से पेज पे आएगा जैसे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देगा तो वो आएगा बेसिकली इस पेज पे, उसको ये अपनी प्रोफाइल दिखाई देगी इस तरीके से, जो जिसने वो इमेज सेलेक्ट की थी वो इमेज यहाँ पे दिखाई देगी, और उसका नाम, उसका स्टेटस एक्टिव ना हो, यहाँ पे लॉग आउट का बटन, इस तरीके से सारी चीज़ें दिखाई देंगी। और बेसिकली यहाँ पे नीचे दिखाई देगा उसका कॉन्टेक्ट लिस्ट, जिसमें मतलब कॉन्टेक्ट है, मतलब किस यूज़र से आप लोग चैट करना चाहोगे तो वो चीज़ यहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है। यहाँ पे अभी तो मेरे पास दो मल्टी हो सकते हैं इसके अंदर, और मैं स्क्रॉल भी करवाऊंगा इसको, डेफिनेटली काफ़ी चीज़ इसमें सीखने को मिलेंगी हमको। तो हम लोग सबसे पहले एक बॉक्स बनाएंगे, कंप्लीट एच टी एम एल का पार्ट हम लोग लिखते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अगर मैं वी एस कोड को ओपन करूँ तो आप लोग देखोगे मैंने वी एस कोड को यहाँ पे ओपन कर लिया। वी एस कोड के अंदर मैंने दो फाइल्स पहले से बना रखी है, एक user dot H T M L, एक यूज़र डॉट सी एस एस, और बेसिक कुछ कोड मैंने बेसिक टेम्पलेट बोल इसको लिख के रखा है। और बात करें इसकी क्या है, तो इसमें आपको एक लिंक पे ध्यान देना और किसी चीज़ पे आपको ध्यान नहीं देना है। और इवेंचुअली मैंने स्टाइल को नहीं यहाँ पे यूज़र डॉट सी एस एस को लिंक करना था, ठीक है। तो ये जो लिंक है, ये लिंक है बेसिकली फॉन्ट ऑसम का। फॉन्ट ऑसम क्यों? क्योंकि मैं यहाँ देखो लॉग आउट का एक फॉन्ट ऑसम यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, बेसिकली फॉन्ट आइकन यूज़ कर रहा हूँ, और इसी के साथ साथ मैं यूज़ कर रहा हूँ इसमें ये जो मेरा एरो वाला बटन है ये, तो इस तरीके से मैं चीज़ों को यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे लेके आनी है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले एक काम करूँगा, थोड़ा कोड को जूम करूँगा इस तरीके से, ठीक है। और मैं यहाँ पे एक सबसे पहले बॉक्स बनाऊँगा, क्योंकि मुझे एक बॉक्स बनाना पड़ेगा सबसे पहले। उसके बाद ये प्रोफाइल का हेडर आएगा, उसके बाद में ये आएगा, उसके बाद में कॉन्टैक्ट लिस्ट आएगी। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा सबसे पहले डॉट बॉक्स इस तरीके से, और स्पेलिंग सही लिखनी है इस तरीके से बॉक्स, और इस तरीके से मैं कर देता हूँ, ठीक है, बॉक्स। इस बॉक्स के अंदर क्या, इस बॉक्स के अंदर सबसे पहले एक हेडर पार्ट आएगा, या फिर आप लोग इस तरीके से लिख दो प्रोफाइल, या फिर एडमिन पैनल आएगा, ठीक है, इस तरीके से लिख देते हैं एडमिन पैनल, ओके। इसी के साथ साथ हम लोग करेंगे क्या, इसी के साथ साथ हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, और राइट एडमिन पैनल क्रिएट नहीं हो गया, एडमिन पैनल, ठीक है। और इसके अंदर सबसे पहले एक इमेज आएगी, मैं यहाँ पे डाल दूंगा एडमिन इमेज इस तरीके से। तो I am जी एक टैग बेसिकली मैं डिव ले रहा हूँ, उसके अंदर मैं एक इमेज ले लूँगा इस तरीके से। इमेजेस के अंदर जाऊँगा और एक लोगो डॉट जे पी जी नाम से मैंने इमेज ले रखी है। देखो एक फोल्डर बना रखा है मैंने, इमेजेस के अंदर मैंने इमेज ले रखी है लोगो डॉट जे पी जी, बेसिकली हमारे यूट्यूब का वो लोगो है, ठीक है। और अल्ट वगैरह आप लोग दे सकते हो, बट मैं अभी के लिए चीज़ नहीं कर रहा। और हमको सिंपली एडमिन टेक्स्ट दिखाने है, मतलब एडमिन का नाम, उसका स्टेटस वगैरह, जो यहाँ पे दो चीज़ दिख रही है ये, तो डॉट एडमिन टेक्स्ट होगा, ठीक है, और क्या होगा, एच थ्री होगा, यहाँ पे मैं डाल सकता हूँ इसलिए एक बार के लिए मेरा नाम, तो मैं क्लास डाल देता हूँ यहाँ पे एडमिन नेम, ठीक है। तो मैं एडमिन अंडरस्कोर नेम और मैं एक क्लास ले रहा हूँ इस एच थ्री की, और मैं यहाँ पे डाल दूँगा इस तरीके से, ठीक है। और ये मैं चीज़ें डाल दी है पैराग्राफ, तो पैराग्राफ के अंदर मैं एक क्लास लूँगा स्टेटस का, तो उसका स्टेटस क्या है, स्टेटस उसका एक्टिव है या फिर वो ऑफलाइन हो चुका है, तो मैं यहाँ पे डाल दूँगा एक्टिव नाउ, या फिर मैं एक्टिव नाउ डाल देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। और इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे एक लॉग आउट का बटन सेट करूँगा, और बटन के लिए मैं गाइज करूँगा क्या, बटन के लिए मैं एक एंकर टैग ले लूँगा इस तरीके से, और मैं यहाँ पे लिख दूँगा कि लॉग आउट कर दिया जाए, तो लॉग आउट, या फिर मैं यहाँ पे फॉन्ट ऑसम का यूज़ कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे I tag class F A F A and log out set कर सकता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। ऑलराइट, तो हमारा जो हेडर पार्ट है उसको कंप्लीट हमने कर लिया है। बात करते हैं simply select user for chat की। तो हम लोग बॉक्स के अंदर करेंगे क्या, ये जो हमारा बॉक्स है यहाँ पे, ये हमारा हेडर पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एंड दी हेडर पार्ट इस तरीके से, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ and the alright and the header part इस तरीके से, ठीक है। और मैं यहाँ पे इसी को डुप्लीकेट कॉपी करके यहाँ पे सेट कर दूंगा, तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा start the header part, start the header part, ठीक है। तो मतलब आपको चीज़ें समझ में आएंगी कौन चीज़ यहाँ पे कम्प्लीटली हो रही है। यहाँ पे मैं एक रैंडम सा बेसिकली बॉक्स ले सकता हूँ, या फिर मैं एक इस तरीके से ले सकता हूँ, क्या ले सकता हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे ले सकता हूँ डॉट इन्फो नाम से मैं एक डिव ले लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और बाय the way आपको पता होगा बूटस्ट्रैप के अंदर एक कलर का क्लास भी होता है इन्फो, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग इस पर नहीं जाएंगे, इसको कंप्लीट कॉपी करेंगे और हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और हम लोग एक आई टैग क्लास बेसिकली क्यों, क्योंकि हमको एक एरो भी दिखानी है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे करेंगे F A F A and arrow down इस तरीके से, मतलब मुझे एरो डाउन भी दिखाई देगी। ओके, अब हम लोग लिखेंगे हमारा लिस्ट यूज़र, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा लिस्ट, ऑब्वियसली मुझे कमेंट डालना अच्छा रहेगा, पहले list user part is the start, ठीक है। तो यहाँ से वो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से। और इसको डुप्लीकेट कॉपी करके मैं यहाँ पे डाल दूंगा एंड इसके बीच में मेरा सिंपली क्या होगा, मेरा ये जो लिस्ट यूज़र पार्ट है ये वाला पार्ट होगा। तो dot list and user part एक होगा, और यूज़र लिखना था, यूज़ नहीं, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, एक एंकर टैग बनाऊंगा, ठीक है, क्योंकि इनके अंदर एंकर्स टैग होंगे। वो एंकर टैग क्या करेंगे, वो anchor tag basically multiple anchor tag हो सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें आएगा यूज़र इमेज आएगा तो डॉट यूज़र इमेज में सेट कर लूँगा इस तरीके से, ठीक है। और इसके अंदर वो इमेज आएगी और वो इमेज क्या होगी, वो इमेज आपकी कोई भी एक हो सकती है जो यूज़र की होगी। अभी हम लोग स्टेटिक पे जाएंगे, जब हम लोग इसका बैक एंड देख रहे होंगे तब हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। तो ये जो इमेज है इसको बेसिकली मैं इमेज नाम से फोल्डर के अंदर डाल रखा है, तो इमेजेस का एक फोल्डर है उसके अंदर Twitter dot P N G, देखो स्पेलिंग मैंने गलत कर रखी, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग इसको सेट कर लेंगे बाद में। Twitter dot P N G में सेट कर लिया, फिर हम लोग डालेंगे डॉट यूजर नेम, ठीक है, बेसिकली, ठीक है। और यूज़र नेम इनफैक्ट आप लोग कर सकते हो यूज़र टेक्स्ट नाम से आप लोग डिव ले सकते हो, यूज़र टेक्स्ट, तो मैं आप लिख दूंगा यूज़र टेक्स्ट इस तरीके से, ठीक है। और इस यूज़र टेक्स्ट के अंदर क्या होगा, इस यूज़र टेक्स्ट के अंदर बेसिकली आपके डॉट यूज़र अंडरस्कोर नेम होगा, ठीक है। और फिर होगा बेसिकली कोई भी डाल सकते हो, मैं यहाँ पे ए बी सी डी इस तरीके से एक यूज़र का नाम है और एक्स वाई जेड भी मैं कर देता हूँ इस तरीके से एक यूज़र का नाम है। और सिंपल उसका जो डॉट यूज़र अंडरस्कोर मैसेज होगा मैं यहाँ पे ले लूँगा, ठीक है, इस तरीके से। और अब मैं क्या करूँगा, इसको मैं लिख दूंगा मैसेज आर नॉट अवेलेबल, मैं यहाँ पे लिख दूंगा मैसेज, ठीक है, आर नॉट अवेलेबल इस तरीके से, ठीक। होप चीज़ें क्लियर है, ठीक है। अब हमको जो स्टेटस एक्टिव वाला है तो मुझे डॉट दिखाना पड़ेगा, तो बाय द वे मैं एक डॉट भी ले लूँगा इस एंकर टैग के अंदर डॉट। अब गाइज आप लोग को कन्फ्यूजन होगा कि मैंने डॉट क्यों लिया है, और डॉट बेसिकली मैंने इसके लिए, ये तो चीज़ आपको क्लियर है, बट आपको कन्फ्यूजन होगा एक चीज़ पे और पे कि मैंने एंकर टैग क्यों लिया है। इसलिए क्योंकि मैं इस पर क्लिक करूँगा इस कंप्लीट डब्बे पे, तो मैं कहीं पे भी क्लिक करूँ तो मुझे इसकी आईडी को ओपन करना है, ठीक है, इसलिए तो मैं यहाँ पे डॉट का वैल्यू कुछ चेंज कर दूंगा, डॉट एक डॉट रहेगा और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा क्योंकि हम लोग इसका कलर वगैरह सेट कर देंगे। ऑलराइट, अगर हमने कोड लिखा है ना कंप्लीट ही, अगर हम इस कोड को कंप्लीट रन करना चाहें तो यार आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया एक्सटेंशन, तो आप लोग यहाँ पे जाओ और यहाँ पे जाके आप लोग क्या करो, आप लोग यहाँ पे लाइव सर्वर डालो इस तरीके से, लाइव सर्वर इस तरीके से, ठीक है। और जैसे आप लोग डालोगे तो मैंने तो यार इंस्टॉल कर रखी है, देख सकते हो आप लोग, आप लोग इंस्टॉल कर लेना इस सर्वर को। बेसिकली काफ़ी अच्छी टूल होती है, आपके पेज को बार बार रीलोड नहीं करवाएगी ये चीज़, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखो नीचे ऑप्शन आ रहा है मेरे गो लाइव का, आपके यहाँ पे नहीं आ रहा तो आप लोग राइट क्लिक करें, यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद में फिर आप लोग ओपन विद लाइव सर्वर का आपको ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप लोग क्लिक कर दें। मेरे पास यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ रहा है बट मैं इस पर क्लिक करूँगा। और राइट, सो आप लोग देख सकते हो मेरे पास कुछ इस तरीके से वो चीज़ें दिखाई दे रही है, बट हम लोग इसको सेट कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग सकते हैं, अब हम लोग लिखेंगे सी एस एस का पार्ट और हम लोग यहाँ पे लिखेंगे जो बॉडी होगी उसकी विड्थ होगी कंप्लीट। थोड़ा जूम करता हूँ आप लोगों के लिए, और मैं इसकी विड्थ को सेट करूँगा हंड्रेड परसेंट और मैं हाइट को सेट करूँगा hundred view port height. Place items मैं यहाँ पे सेंटर सेट कर दूँगा, और डिस्प्ले मैं यहाँ पे ग्रिड सेट कर दूंगा, इससे जो भी कंटेंट है वो सेंटर में आएगा, ठीक है। अब जो मेरा बॉक्स था इस बॉडी के अंदर आपको मैं दिखाऊँ तो इसके अंदर एक बॉक्स था, ये बेसिकली हमारा बॉक्स था। इस बॉक्स को हम लोग स्टाइल करेंगे तो हम लोग लिखेंगे सबसे पहले विड्थ होगी इसकी थर्टी परसेंट ऑब्वियसली, हाइट इसकी ऑटो होगी और पैडिंग इसकी बेसिकली होगी टॉप टू बॉटम। कितना पैडिंग आप लोग दोगे, आप लोग इसमें दे दोगे ten pixel top to bottom, left to right भी आप लोग टेन पिक्सल इसमें दे दो। बॉक्स शेडिंग आप लोग दे दो zero horizontally zero vertically and ten pixel का ब्लर एंड एक रेंडम सा इसमें कलर मैं पास कर रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। तो इतना चीज़ तो हमारा हो चुका है। अभी हम लोग देखेंगे नहीं, हम लोग एंड में देखेंगे इसको जितना हम वो बनाते हैं, देखते हैं कितना हमको सही से बना पाए हम लोग, तो चीज़ें थोड़ी और क्लियर होती हैं। इससे हमको एक अंदाज़ा लगता है कि हाँ यार ये इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। तो जो बॉक्स है इसके अंदर बेसिकली एक एडमिन पैनल है, एक हमारा डिव इन्फो है, मतलब एक के नीचे एक आनी चाहिए। तो मैं लिख दूंगा बड़े आराम से डिस्प्ले फ्लैक्स, मैं क्या लिख दूंगा, डिस्प्ले फ्लैक्स लिख दूंगा और जो फ्लैक्स की जो भी डायरेक्शन होगी उसको मैं कॉलम वाइज सेट कर दूंगा इस तरीके से। तो इससे वो चीज़ यहाँ पे एक के नीचे एक आ जाएगी फ्लेक्स वाइज, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे जो मेरा एडमिन पैनल होगा उस पर मुझे खेलना पड़ेगा। तो जो मेरा एडमिन पैनल है इसको मैं कंट्रोल सी करता हूँ इस तरीके से और मैं चलता हूँ पे, ठीक है। बट फिलहाल मैं इस बॉक्स की जो पोजीशन होगी उसको रिलेटिव करना चाहूँगा इस तरीके से, ठीक है। ऑलराइट, तो जो भी आपका एडमिन पैनल होगा वो एक बॉक्स के अंदर होगा। तो डॉट बॉक्स मैं यहाँ पे लिख दूंगा इस तरीके से, डॉट बॉक्स, ठीक है। और इसके अंदर आके मैं लिखूंगा इसकी complete width according to parent div. Parent div कौन सा है, ये जो बॉक्स है इस एडमिन पैनल का पेरेंट डिव है, तो हंड्रेड परसेंट होगी। हाइट हम लोग ऑटो करेंगे, बट फिलहाल मैं पैडिंग इसकी सेट करूंगा top to bottom thirty pixel, left to right zero आप लोग कर सकते हो। और करने को आप लोग यार इसमें पैडिंग भी सेट कर सकते हो। मैं इसमें थर्टी पिक्सल के अकॉर्डिंग इसकी पैडिंग सेट कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। बेसिकली इनसाइड स्पेस की यहाँ पे बात हो रही है। और बॉर्डर में बॉटम सेट करूँगा वन पिक्सल का और सॉलिड आर जी बी ये वाला, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, इसी के साथ साथ मैं इसमें मैंने अगर एडमिन पैनल सेट किया तो इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, इसी के साथ साथ इसमें सेट करूँगा डिस्प्ले फ्लैक्स। डिस्प्ले फ्लैक्स क्यों? क्योंकि मुझे एक एक कंटेंट लाइन बाय लाइन से display flex, justify content centre और अलाइन आइटम सेंटर, ठीक है। तो गाइज हमने इस कंप्लीट डिव को कंप्लीट कर लिया। देखते हैं हमारा रिजल्ट कहाँ तक हमको मिलता है। सेव करते हैं हम लोग और हम लोग यहाँ पे चलते हैं। तो आप लोग देखोगे मुझे कुछ इस तरीके से चीज़ें मिल रही हैं, बट सही है अभी के लिए हमको चीज़ें सेट होके मिल रही है। हम लोग इसको सेट वाइज कर देंगे। हम लोग यहाँ पे जस्टिफाई सेंटर को हटाएंगे और हम लोग यहाँ पे लिखेंगे स्पेस अराउंड। क्या लिखेंगे हम लोग? स्पेस अराउंड, या फिर आप लोग सेंटर कर सकते हो, बेस्ट है, सेंटर भी बेस्ट है। हम लोग इसको एक अलग से विड्थ प्रोवाइड कर देंगे। मैं बताऊँ क्या बोलना चाहता हूँ। देखो सबसे पहले क्या करना है, सबसे करना कुछ ऐसा है कि ये जो मेरा कंप्लीट बॉक्स है, ये जो मेरा कंप्लीट बॉक्स है, और मैं एक काम करूँगा, ये जो इमेज मुझे अभी बड़ी दिखाई दे रही है इसको इमेज को मैं अभी हटा दूंगा एक बार के लिए। तो इमेज मेरी कौन सी इमेज है, वो इमेज मेरी ये वाली इमेज है, इसको मैं एक बार के लिए हटाना चाहूँगा, सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा तो देखो इस तरीके से मुझे अभी दिखाई दे रही हैं चीज़ें। मुझे एक आइकन और चाहिए और वो आइकन चाहिए मुझे लॉग आउट वाला, ये वाला आइकन चाहिए। तो ये आइकन मुझे इसका बेसिकली नाम मैंने गलत लिख रखा दिखता है, मुझे एक काम करना पड़ेगा, इसका नाम सही लिखना पड़ेगा। ऑलराइट, सो इसका जो नाम है बेसिकली साइन आउट है, और हमने क्या कर रखा है, मैंने इसका नाम लॉग आउट कर रखा है। मैंने यहाँ पे साइन और आउट करना पड़ेगा इस तरीके से। मैं यहाँ पे आउट करूँगा, सेव करूँगा इसको और मैं यहाँ पे चलूँगा तो अभी भी मेरे पास कोई रिजल्ट नहीं आया। और ऐसा क्यों हुआ, मुझे साइन आउट अगर साथ साथ में लिखना पड़े तो अभी भी क्या देखते अभी आया। तो यार मैंने ऑलराइट ऑलराइट सो मैंने इसका नाम कुछ इस तरीके से लिखा साइन आउट, और हम लोग देखते हैं कि हमको रिजल्ट में क्या मिला। अगर मैं यहाँ पे चलूँ तो आप ऑलराइट आप लोग देख सकते हो मुझे यहाँ पे प्रॉपरली ये चीज़ मिल चुकी है जो कि परफेक्ट है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, सबसे पहले देखो इस इमेज की जो विड्थ एंड हाइट होगी मुझे कम करना पड़ेगा। क्या है वो, वो आपका सिंपली एडमिन पैनल है और इस एडमिन पैनल का मुझे सेट करना है काम। तो एडमिन पैनल के अंदर एक एडमिन इमेज है, तो एडमिन इमेज है, इसको मैं कंप्लीट कॉपी करता हूँ। यहाँ आप चलते हैं और क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे डॉट एडमिन इमेज। वो एक एडमिन पैनल के अंदर है, आप लोग लिख सकते हो, मैं नहीं लिख रहा, चलो इसमें काफ़ी टाइम वेस्ट होगा। विड्थ मैं इसकी लिख दूंगा यहाँ पे, बेसिकली मैं विड्थ इसकी लिख दूंगा हंड्रेड परसेंट की, हंड्रेड तो नहीं सॉरी, मुझे यहाँ पे ten percent okay, and height मैं इसकी hundred percent according to parent div, और प्लेस आइटम्स मैं यहाँ पे लिख दूंगा सेंटर, बिल्कुल के अंदर सेंटर में आने चाहिए वो। डिस्प्ले यहाँ पे मैं ग्रिड कर दूंगा इस तरीके से। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो देखो इमेज पे कोई फ़र्क नहीं है, इमेज पे कोई फ़र्क नहीं है। तो बेसिकली ये सेंटर में आई चीज़ें, देखो सेंटर में नहीं मुझे चाहिए, मुझे आ, पहले की केस में मुझे अलग चाहिए ये। तो मैं लिख दूंगा यार जो मेरा एडमिन इमेज है ना, इसके अंदर एक इमेज है और इसकी जो विड्थ होगी वो होगी फिफ्टी पिक्सल और जो हाइट होगी वो होगा बेसिकली फिफ्टी पिक्सल। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो देखो इस तरीके से सेट हो जाएगी चीज़ें, ठीक है। और इनफैक्ट मैं फोर्टी फाइव पिक्सल इसको कर दूँ तो मेरे हिसाब से बेस्ट रहेगा। कंट्रोल डी कर सकता हूँ मैं इसको फोर्टी फाइव पिक्सल करके, और ये देखो थोड़ा छोटा हो जाता है। और मैं इसका बॉर्डर रेडियस सेट कर सकता हूँ फिफ्टी परसेंट, और बॉर्डर मैं इसमें वन पिक्सल सॉलिड एंड एक रैंडम सा मैं कलर इसमें दे के इसमें पैडिंग भी सेट कर सकता हूँ फाइव पिक्सल का। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो ये देखो एक यहाँ पे सर्कल आ जाएगा जो इस पर इस तरीके से एक सर्कल है। होप की चीज़ें क्लियर है, बट ये इमेज थोड़ी छोटी है, इमेज थोड़ी बड़ी है, तो मैं यहाँ पे ऑब्वियसली इसको फिफ्टी फिफ्टी करूँगा अगेन, तो फिफ्टी पिक्सल इसको मैं कर दूंगा, ठीक है।
अब मुझे क्या चाहिए, मुझे अगर इसको मैंने टेन परसेंट दी तो मैं एक काम करूँगा, जो मेरा एडमिन पैनल नहीं, एडमिन का जो बेसिकली टेक्स्ट है, और वो टेक्स्ट की स्पेलिंग मैंने गलत कर रखी है, मुझे सही करनी पड़ेगी। एडमिन जो टेक्स्ट है इसको मैं कंप्लीट कॉपी करूँगा और एडमिन डॉट टेक्स्ट होगा तो एडमिन मैं यहाँ पे लिख दूँगा एडमिन डॉट टेक्स्ट, और मैंने इसको कंप्लीट कॉपी करके यहाँ पे डाल लूँगा। इसकी जो विड्थ होगी वो होगी ऑब्वियसली सिक्सटी परसेंट और हाइट होगी वो होगी hundred percent according to parent div. Display होगा फ्लैक्स और जस्टिफाई कंटेंट, बेसिकली फ्लैक्स का जो भी डायरेक्शन होगा वो होगा कॉलम वाइज इस तरीके से। तो अब देखो मुझे कुछ इस तरीके से चीज़ें दिखाई देंगी। सो, अभी भी इसमें प्रॉब्लम है और ऐसा कैसे प्रॉब्लम हो सकता है इसके अंदर, अगर मैं बैकग्राउंड का कलर इसमें रेड करूं तो मुझे दिखाओ कि इसका रेड कलर यहाँ पे सेट है। तो गाइज मैंने इसमें पैडिंग काफ़ी ज़्यादा दे रखी होगी, मुझे पैडिंग इतनी प्रोवाइड नहीं करनी है इस एडमिन पैनल के अंदर, मैंने काफ़ी ज़्यादा पैडिंग दे रखी है। तो मैं इसको top to bottom only ten pixel करूँगा और इनफैक्ट अगर मैं फाइव पिक्सल करूँ तो भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और सेंटर नहीं, मैं इस यहाँ पे स्पेस अराउंड करूँगा इस तरीके से, तो ये देखो प्रॉपरली चीज़ें सेट हो जाएंगी यहाँ पे। बट अगेन ये चीज़ थोड़ी सी डैमेज है कहीं ना कहीं, तो विड्थ मैं इसको ऑटो करूँगा इस तरीके से। हाँ अब सही है, ठीक है। विड्थ मैंने ऑटो कर ली तो ये प्रॉपरली सेट है और ये चीज़ यहाँ पे प्रॉपरली सेट हो चुकी है। और अभी के लिए मुझे इसको ऐसे ही रखना है, इसको मैं हटा दूँगा। अब सही है ना, ये देखो प्रॉपरली चीज़ें सेट हो चुकी है। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे यहाँ पे सिंपली कुछ ऐसा चाहिए कि अगर मैं आ, ऐसा करूँ, मैं कैसा करूँ, मैं ऐसा करूँ, अगर इसके मैं बैकग्राउंड का कलर एक बार रेड करूँ और इसको टेस्ट करना चाहूँ, मुझे किस तरीके से चीज़ें दिखाई दे रही है। तो ये देखो मुझे कुछ इस तरीके से चीज़ें दिखाई दे रही हैं, बट एक्चुअली में वो चीज़ थोड़ी सी डैमेज है कहीं ना कहीं। हम लोग इसको सेट करेंगे तो हम लोग विड्थ अगर इसकी ऑटो कर दें तो ऑटो भी हो जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम क्रिएट करेगी, इसलिए मैं इसको विड्थ को सेट करूँगा प्रॉपरली इस तरीके से, ठीक है। और मैं लिखूँगा यहाँ पे आके सबसे पहले जो एडमिन टेक्स्ट है उस एडमिन टेक्स्ट के अंदर सबसे पहले एडमिन नेम भी है, तो मैं इसको कंप्लीट कॉपी करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा और जो मेरा dot admin not image admin text है एक्चुअली उसका जो एडमिन इमेज नेम होगा उस पर मैं जाके क्या करूँगा, उसका जो कलर होगा सबसे पहले आप गूगल फॉन्ट्स जैसी फंक्शनलिटी का यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, मैं नहीं कर रहा फिलहाल। तो कलर हम लोग इसमें सेट कर देंगे पॉइंट सेवन, इवेंचुअली हम लोग पॉइंट सेवन सेट कर देंगे। और इसी के साथ साथ इसमें जो फंट का साइज़ होगा, नॉट फंट ओनली फंट का साइज़ होगा वो वन पॉइंट वन रैम सेट कर देंगे, ठीक है। और फंट की जो फैमिली होगी वो यहाँ पे गिलसन सेट कर देंगे इस तरीके से। और टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज सेट कर दो, रिफ्रेश करो। सो ये देखो कुछ इस तरीके से मुझे दिखाई देंगी, बट अगर एक्चुअली मैं थोड़ा और इसको सेट करूँगा पॉइंट टू रैम कर दूँगा, अगर पॉइंट टू रैम पे ठीक है, बट अगर मैं थोड़ा और इसको बड़ा करना चाहूँ फोर फोर रैम कर सकता हूँ। हाँ अभी सही है, ओके ठीक है।
और चीज़ें मुझे सेट दिखाई दे रही है। अगर मैं स्पेस अराउंड की जगह अगर स्पेस बिटवीन करता तो देखो बिटवीन पे कुछ इस तरीके से मुझे चीज़ दिखाई देती। और हाई विड्थ को मैं बेसिकली यहाँ पे 80% अगर करता तो 80% पे थोड़ी सी चीज़ें कहीं ना कहीं डैमेज हैं, मैं 70% इसको कर सकता हूँ इस तरीके से। ऑलराइट, ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इसको सेट कर लेंगे। तो गाइज इसमें भी कुछ इसी तरीके से सेट किया गया है, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात यहाँ पे नहीं इंक्लूड की गई है। आप लोग अपने हिसाब से इस चीज़ को कस्टमाइज़ वगैरह कर सकते हो, ठीक है, और बेस्ट है। हम लोग इसमें पैडिंग सेट कर देंगे, फिर पैडिंग वगैरह हम लोग बाद में सेट कर लेंगे। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, फिर हम लोग ऐसा करेंगे गाइज, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। तो गाइज इसमें जो स्पेस आ रहा है वो स्पेस क्यों आ रहा है, I don't know, space इसमें नहीं आना चाहिए। जस्टिफाई कंटेंट्स इसको मैं हटा के सेंटर करूँगा, रिफ्रेश करूँगा, तो ये देखो इस तरीके से चिपक चुका। हाँ अब सही है। तो जो पहले तो एडमिन इमेज थी उसका जो मार्जिन होगा, ठीक है, वो मार्जिन होगा left to right, basically right से थोड़ा वो मार्जिन लेगा 4 पिक्सल का। तो देखो थोड़ा सा इसने मार्जिन ले लिया 4 पिक्सल का, ठीक है। अब जो मार्जिन होगा एडमिन टेक्स्ट का वो थोड़ा ज़्यादा होगा, मार्जिन टेक्स्ट मार्जिन होगा top to bottom 0, left to right 10 pixel का इसका मार्जिन होगा इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ साथ मेरा ये जो इमेज है उसको भी मैं, सॉरी ये जो मेरा लॉग आउट वाला बटन है इसको भी मैं प्रॉपरली सेट कर लूँगा। तो होप की चीज़ें क्लियर है। अगर मैं इस बैकग्राउंड कलर को हटा दूँ इस तरीके से तो ये चीज़ें सेट हो जाएंगी बाय डिफ़ॉल्ट, ये देख सकते हो चीज़ें सेट हो चुकी है। और इसी के साथ साथ जो स्टेटस है उसको मुझे थोड़ा कम करके दिखाना पड़ेगा। तो जो एडमिन टेक्स्ट है उसका डॉट स्टेटस है उसकी जो वैल्यू होगी ऑब्वियसली वो स्टेटस ही देखना चाहिए एक बार, हाँ तो वो स्टेटस ही है, ठीक है। तो स्टेटस का जो फंट का साइज होगा 0.9 रैम मैं इसको लिखूंगा इस तरीके से। तो देखो थोड़ा शॉर्ट हो चुका है, ठीक है, इस तरीके से। और मैं यहाँ पे लिख दूंगा इसकी जो फंट की फैमिली होगी वो होगी यहाँ पे एरियल सेंस। और इसी के साथ साथ हम लोग सिंपली इसमें टेक्स्ट का ट्रांसफॉर्म हम कैपिटलाइज कर देंगे इस तरीके से। टेक्स्ट का जो ट्रांसफॉर्म होगा यहाँ पे मैं कैपिटलाइज सेट कर दूंगा और मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, देखो प्रॉपरली चीज़ें सेट हो चुकी है, एक्टिव रैम मुझे दिखाई दे रहा है। बट इसका जो कलर होगा वो हम लोग आर जी बी पॉइंट सेवन की जगह पॉइंट सिक्स कर देंगे इस तरीके से। अब सही है, सही है ना, स्टेटस मुझे यहाँ पे प्रॉपरली दिखाई दे रहा है। मुझे यहाँ पे लॉग आउट वाली फंक्शनलिटी चाहिए, मुझे कुछ इस तरीके से ये बटन चाहिए, तो मैं किस तरीके से करूँगा मैं बताता हूँ। देखो आपको करना क्या है, सिंपली ये जो लॉग आउट वाला बटन इसको डिज़ाइन कर, तो स्टेटस के जस्ट नीचे एक एंकर टैग आपने दे रखा है, इस एंकर टैग को हम लोग डिज़ाइन करेंगे। हम लोग लिखेंगे यहाँ पे dot admin text anchor tag, इसका जो विड्थ होगा वो एटलीस्ट विड्थ होगा इसका 20% का, और हाइट होगी इसकी 100% की। रिफ्रेश करूँगा तो अभी कुछ हुआ नहीं, बट अगर मैं बैकग्राउंड का कलर इसका रेड कर दूं तो रेड पे वो चीज़ हमको दिखाई देगी। सो देखो नहीं दिखाई दे रही है और एडमिन टेक्स्ट के अंदर थोड़ी है वो, एडमिन टेक्स्ट के एडमिन पैनल के अंदर है वो, सॉरी नॉट एडमिन टेक्स्ट के अंदर, वो एडमिन पैनल के अंदर है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा एडमिन पैनल, सेव करूँगा तो ये देखो इस तरीके से मुझे दिखाई दे रही है। और हाइट मुझे इसकी प्रॉपरली नहीं दिखाई दे रही है, तो हाइट को मैं यहाँ पे 40 पिक्सल अगर सेट करूँ, रिफ्रेश करूँ तो इस तरीके से दिखाई देगी, ठीक है। और मैं यहाँ पे बॉर्डर रेडियस इसकी 5 पिक्सल कर सकता हूँ, और इसी के साथ साथ मैं इसका जो कलर कोड होगा वो वाइट कर वाइट कर सकता हूँ, टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज कर सकता हूँ, और फंट का साइज़ मैं यहाँ पे 1.7 रैम कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकते हो। और प्लेस आइटम प्लेस आइटम मैं यहाँ पे सेंटर कर सकता हूँ, डिस्प्ले मैं यहाँ पे आके ग्रिड कर सकता हूँ इस तरह से, और मैं इसको रिफ्रेश कर सकता हूँ, ये देखो इस तरीके से। पर टेक्स्ट डेकोरेशन मुझे नन नहीं दिखाई दिया क्योंकि मैंने किया ही नहीं, तो टेक्स्ट डेकोरेशन मुझे नन करना था। रिफ्रेश करूँगा, ये आप लोग दे सकते हो। सो, इस तरीके से हमने इस चीज़ को सेलेक्ट कर लिया, बट इसकी जो फ्रंट का साइज़ है वो अभी भी ज़्यादा है, मैं इसको थोड़ा सा कम करूँगा, पॉइंट वन पॉइंट फोर रैम, ठीक है। और टाइटल भी हमको लिखना है इसमें, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे टाइटल, हम लोग यहाँ पे लिख देंगे टाइटल, लिख देंगे लॉग आउट इस तरीके से, और मैं इसको करूँगा इस तरीके से चीज़ें सेट हो जाएंगी properly. So hope that make sense. और ये चीज़ हमारी प्रॉपरली सेट हो चुकी है। मैं एक काम करूँगा, इसमें पैडिंग मुझे सेट करनी पड़ेगी इसमें, तो पैडिंग हमको सेट करनी पड़ेगी। तो पैडिंग हम लोग किस तरीके से सेट करेंगे, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे मार्जिन सेट की जाए, बट मार्जिन बाद में सेट की जाए, सबसे पहले इसमें पैडिंग सेट की जाए, और पैडिंग बेसिकली इसमें सेट की जानी है थोड़ी ज़्यादा, तो टेन पिक्सल का अगर इसको करूँ, हाँ अब सही है, ठीक है। टेन पिक्सल का मैंने किया तो ये परफेक्टली है। और इसी के साथ साथ हम लोग इसमें फिफ्टीन पिक्सल सेट कर दूंगा, ठीक है, अब ये प्रॉपरली सेट है। और गाइस इसी के साथ साथ मुझे इसका बॉर्डर का रेडियस भी सेट करना पड़ेगा, जो ऊपर की प्रॉपर्टी मैं नहीं लेके चल रहा उसको भी मैं लेके चलता हूँ ताकि ऊपर की चीज़ें क्लियर होती रहें। और हम लोग एक वाइट कलर देके इसको एडिट कर लेंगे बॉडी का कलर, तो हल्का सा हम लोग कुछ इस तरीके से रखेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से एडिट करेंगे, ठीक है। सो आप लोग देख सकते हो, बट ये जो बैकग्राउंड का कलर होगा बॉक्स का, उसको हम लोग ट्रिपल वाइट कर देंगे इस तरीके से। तो ये देखो कुछ इस तरीके से मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है, ओके। अब जो सेलेक्ट यूज़र फॉर चैट है इसको मुझे बनाना है, तो मैं बड़े आराम से बना सकता हूँ, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात ही नहीं है। मैं यहाँ पे कर सकता हूँ इन्फो को कॉल और कंप्लीट कॉपी करके मैं यहाँ पे इस पर जा सकता हूँ, डॉट इन्फो पे मैं सेट कर सकता हूँ चीज़ों को। डॉट इन्फो इसकी जो विड्थ होगी हंड्रेड परसेंट होगी, और हाइट हम लोग ऑटो कर देंगे इनफैक्ट, और पैडिंग हम लोग सेट कर देंगे इसमें top to bottom twenty pixel या फिर ट्वेंटी पिक्सल ही कर देंगे। और प्लेस आइटम्स हम लोग यहाँ पे लिख देंगे सेंटर, डिस्प्ले हम लोग ग्रिड कर देंगे और फंट का साइज़ हम लोग थोड़ा इंक्रीज कर देंगे इसमें वन पॉइंट फोर एम, ज़्यादा नहीं करूँगा मैं बस, ठीक है। और टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा वो यहाँ पे मैं कर दूँगा capitalize text, not rendering text और राइट, मुझे टेक्स्ट का ट्रांसफॉर्म करना था तो इसको हटा के टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा मैं यहाँ पे कैपिटलाइज सेट करूँगा यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। सो चीज़ें यार प्रॉपरली यहाँ पे सेट हो जाएंगी, इसमें कोई बात नहीं होगी। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो ये देखो इस तरीके से सेट हो जाती है। बट अगेन मैं यहाँ पे डिस्प्ले फ्लेक्स लिखूँगा इस तरीके से, ठीक है, और राइट डिस्प्ले मैं फ्लेक्स लिखूँगा, जस्टिफाई कंटेंट मैं सेंटर लिखूँगा, अलाइन आइटम्स मैं सेंटर लिखूँगा। सो ये देखो कुछ इस तरीके से मुझे देगा, सही है, ठीक है। तो इन्फो को मैंने बड़े आराम से बना दिया, इसके अंदर जो आई टेक होगा उस डिज़ाइन कर लूँगा। मुझे फंड फैमिली फंड का वेट वगैरह मुझे सेट करना है बस, तो फंड का वेट मुझे यहाँ पे सेट करना पड़ेगा कंप्लीट बोल्ड, ठीक है। और फंड की फैमिली मुझे यहाँ पे सेट करनी पड़ेगी एरियल, और इसी के साथ साथ मुझे यहाँ पे सेट करना पड़ेगा आ, क्या सेट करना पड़ेगा मैं देखना चाहूँगा एक बार के लिए, बस अभी के लिए, ठीक है। बट मुझे यहाँ पे इसका कलर होगा वो आर जी बी के अंदर पॉइंट सिक्स सेट करना पड़ेगा, रिफ्रेश में इसको करूँगा, हाँ ठीक है। बट मुझे एरियल वाली नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पे चाहिए गिल सेंस वाली, तो मैं यहाँ पे गिल सेंस वाली भी यहाँ पे डाल देता हूँ उस तरीके से। और ये जो है इसमें थोड़ा स्पेस चाहिए क्योंकि इसमें थोड़ा स्पेस है, तो मुझे थोड़ा स्पेस चाहिए इवेंचुअली, तो मैं स्पेस इसमें लूँगा और मैं लूँगा स्पेस इसमें इस तरीके से, मैं लिखूँगा इसमें यहाँ पे आके जो डॉट इन्फो है इसका जो आई है इसका जो मार्जिन बेसिकली लेफ्ट से आप लोग सिक्स पिक्सल का इसको स्पेस दे दो, ठीक है। अब सही, और हम लोग इसमें बॉक्स शेडिंग पास कर सकते हैं हल्का सा, ठीक है। और ये चीज़ भी हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो कुछ इस तरीके से मुझे दिखाई दे रहा है। बट इसमें काफ़ी ज़्यादा मैंने स्पेस दे दिया, मैं इसको टेन पिक्सल का दूंगा इस तरीके से, ऑलराइट। और इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, इसका जो बॉर्डर का रेडियस होगा मैं लिखूँगा यहाँ पे फाइव पिक्सल, और मार्जिन हम लोग सेट कर सकते हैं top to bottom six pixel, left to right zero कर सकते हैं इस तरीके से। होप की चीज़ें क्लियर हैं या फिर नहीं क्लियर है तो और थोड़े स्पेस टेन पिक्सल आप लोग दे दो। अब देखो इस तरीके से चीज़ें बन चुकी हैं और ये भी कुछ इसी तरीके से है, बट इसमें इतना ज़्यादा बॉर्डर रेडियस नहीं है, मैं इसको करूँगा सिंपली टू पिक्सल का, ठीक है, इस तरीके से। सो ये परफेक्टली सेट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे ये जो लिस्ट यूज़र का था उसको मुझे क्रिएट करना है, तो बड़े आराम से हम लोग क्रिएट कर लेंगे। तो एक लास्ट हमारा पार्ट बनता लिस्ट यूज़र का, उसको हमको क्रिएट करना है, और तो ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट यहाँ पे हो ही चुका है। तो देखो यार सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले मैं एक काम करूँगा, जो लिस्ट यूज़र होगा उसको मैं स्टाइल करूँगा सबसे पहले, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे लिस्ट यूज़र को स्टाइल करने के लिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे डॉट लिस्ट यूजर मैं यहाँ पे लिखूँगा, ठीक है, पेस्ट करूँगा। इसकी जो विड्थ होगी मैं यहाँ पे सेट करूँगा कंप्लीट हंड्रेड परसेंट और मैं हाइट इसकी ऑटो कर दूँगा, ठीक है। पैडिंग से मुझे कोई मतलब नहीं है एक बार के लिए, और पोजीशन मैं इसकी रिलेटिव कर दूंगा, ठीक है। तो अभी के लिए मैं बस इतनी प्रोवाइड कर रहा हूँ, फिर हम लोग इसके आगे बात करेंगे, ठीक है। अब देखो यार बात कुछ ऐसी है, जो लिस्ट यूज़र होगा डिस्प्ले होगा फ्लैक्स, जस्टिफाई कंटेंट बिल्कुल हमको प्रोवाइड नहीं करना, और फ्लैक्स का जो भी डायरेक्शन होगा वो कॉलम वाइज होगा। इसके अंदर एक के नीचे एक दिखाई दे, मतलब ये एक है फिर एक है फिर एक और आ जाए इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग सेट करेंगे और हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा एंकर टैग है इसको हम लोग डिज़ाइन करेंगे अभी। तो जो डॉट लिस्ट यूज़र के अंदर एक एंकर टैग है, इसकी आप लोग कंप्लीट विड्थ करो हंड्रेड एंड आप लोग हाइट सेट कर दो ऑटो। तो ऑटो आप लोग कर दोगे, चीज़ें थोड़ी खूबसूरत दिखेंगी इससे, ठीक है। हम लोगों ने हाइट ऑटो कर दी, हम लोग पैडिंग इसमें सेट कर देंगे टेन पिक्सल का, या फिर हम लोग सेवन पिक्सल का top to bottom left to right इसमें चारों ओर से पैडिंग सेट कर देंगे। और मैं बैकग्राउंड का कलर ये सेट करूँगा इसमें अंदर, तो बैकग्राउंड का कलर मैं कौन सेट करूँगा, मैं लिखूँगा यहाँ पे सेम कलर जो मैं यहाँ पे शायद यूज़ कर रहा था, इसको मैं रिफ्रेश करूँगा यहाँ पे चल के। सो ये देखो इस तरीके से आ चुका था। इसमें थोड़ा सा मुझे ट्रांसपेरेंटिंग करना पड़ेगा इसको इस तरीके से, और मैं इसको सेव करूँगा। हाँ अब सही है। और इसी के साथ साथ मुझे क्या करना पड़ेगा, इसी के साथ साथ मुझे इसमें सेट करना पड़ेगा पैडिंग। अगर मैं इसको टेन पिक्सल करता तो बेहतरीन लगता, ठीक है। फिर मैं इसको फिफ्टीन पिक्सल भी बेस्ट कर सकता था। हाँ अब सही है। और इसी के साथ साथ मुझे इसमें बॉर्डर का जो रेडियस होगा वो यहाँ पे फाइव पिक्सल सेट करना पड़ेगा, और मुझे यहाँ पे बॉक्स शेडिंग सेट करना पड़ेगा zero horizontally zero vertically and two pixel का ब्लर। और आर जी बी के अंदर मैं एक रैंडम सा यहाँ पे कलर भी चूज़ कर लूँगा, इनफैक्ट ये वाला। सो ये देखो अभी इसमें नहीं आया, बट मैं थोड़ा सा कलर इसमें ऊपर लेके चलता हूँ और आएगा। ये देखो कंप्लीट इसमें बॉर्डर भी आ चुका है। आप लोग बॉर्डर मैनुअल भी दे सकते हो, बट मैं अभी के लिए नहीं दे रहा। अगर देना चाहो तो आप लोग दे देना। और मैं इस पर दिखाता हूँ, ये देखो कंप्लीट मैंने बॉर्डर सेट कर लिया। मैं एक बॉर्डर ही दे देता हूँ, ना ना कि box shadow. Border one pixel solid और आर जी बी के अंदर चल के पॉइंट सिक्स वाला मैं कर देता हूँ। और ये तो काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, पॉइंट अगर टू करूँ मैं, हाँ ये सही है, सिंपल। अगर मैं वन करूँ तो भी ठीक है, अब सही है कंप्लीट, ठीक है। और इसका थोड़ा सा कलर हम लोग और सेट करेंगे इवेंचुअली। हाँ ये सही है, अब सही लग रहा है मुझे, ठीक है। अब क्या करना है, सबसे पहले जो भी इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ आएंगी वो इस तरीके से आएंगी जैसे इसमें आ रही, आ रही थी। तो हम लोग लिखेंगे जो डॉट लिस्ट यूज़र है उसमें ए है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे कर देंगे ना, फिर हम लोग इसको अलग क्यों करें, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर और अलाइन आइटम सेंटर। इस तरीके से बस ये प्रॉपर्टी मुझे सेट करनी है। तो इससे क्या होगा, इस तरीके से प्रॉपर्टी आएंगी इसमें। तो गाइस सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इसमें हमारा इमेज वाला पार्ट, इमेज को मैं अभी एक्टिव करना चाहूँगा। अब जैसे मैं इस इमेज को एक्टिव करूँगा, कौन सी इमेज को, ये जो मेरी इमेज है इसको मैं जैसे एक्टिव करूँगा, सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा यहाँ पे आके, सो ये सकते हो चीज़ यहाँ पे डैमेज है, तो हम लोग इसको प्रॉपरली सेट कर लेंगे। हम लोग यहाँ पे लिखेंगे जो भी यूज़र इमेज है, यूज़र इमेज किसके अंदर है, यूज़र इमेज के एंकर टैग के अंदर है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा डॉट लिस्ट यूज़र ए, तो डॉट लिस्ट यूज़र ए और फिर यूज़र इमेज है, मैं इसको कंप्लीट पेस्ट करूँगा और राइट इसको नहीं, मुझे चलना पड़ेगा इस यूज़र इमेज को, इसको कंप्लीट कॉपी करना है, यहाँ पे जाना है, पेस्ट करना है, ठीक है। Width auto, height auto and हम लोग इसमें आ, क्या करेंगे, पोजीशन इसकी रिलेटिव कर देंगे। ये मुझे डिव लेने की कोई नीड नहीं थी बट मैंने ले लिया, तो कोई और चीज़ इसके अंदर ऐड की जा सकती है फ्यूचर के अंदर, इसलिए मैं इमेज सेट करूँगा इसमें, मैं विड्थ सेट करूँगा इसमें basically forty pixel and height set करूँगा मैं इसमें फोर्टी पिक्सल का, ठीक है। तो अगर मैं इस पर जाऊँ तो ये देखो इस तरीके से इमेज यहाँ पे प्रॉपरली सेट हो चुकी है। मैं बॉर्डर की बात करूँ, वन पिक्सल सॉलिड यहाँ पे आर जी बी के अंदर बॉर्डर सेट कर दूंगा मैं, और ये मैं यहाँ पे बॉर्डर सेट कर दूंगा इस तरीके से। अभी आपको बॉर्डर इस तरीके से दिखाई दे रहा है। मैं इसमें बॉर्डर की जो रेडियस होती है उसको 50% सेट कर दूंगा एंड पैडिंग मैं यहाँ पे सेट कर दूंगा 5 पिक्सल का, तो पैडिंग भी सेट हो जाएगा इसमें, ठीक है। बट यार देखो इसके अंदर कुछ इस तरीके से हम लोग इसका कलर वाइट कर दे तो बेस्ट रहेगा। तो बैकग्राउंड का जो कलर होगा हम लोग इसमें वाइट कर देंगे, तो ये देखो कुछ इस तरीके से मुझे दिखाई देंगी प्रॉपरली, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो हमारा यूजर बेसिकली इमेज हमने प्रॉपरली सेट कर ली। अब हम लोग ऐसा करेंगे कि इस इमेज को यहाँ पे लेके आएंगे, लेकिन इसकी विड्थ हम लोग जैसे ही हम लोग इंक्रीज करेंगे ये सेट हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। तो किसकी विड्थ, ये जो यूज़र टेक्स्ट है इसकी विड्थ मुझे सेट करनी है। तो यूज़र टेक्स्ट की विड्थ को मैं किस तरीके से सेट करूँगा बात करते हैं। देखो जो मेरा यूज़र टेक्स्ट है इसकी अगर मैं विड्थ सेट कर दूँ ऑब्वियसली सेवेंटी परसेंट, ठीक है, और मैं हाइट सेट कर दूँ इसकी यहाँ पे आके हंड्रेड परसेंट, ठीक है, और डिस्प्ले फ्लेक्स करूँ और फ्लेक्स का जो भी डायरेक्शन मोड होगा वो कॉलम वाइज करूँ, तो देखो इस तरीके की चीज़ें सेट हो जाएंगी, ठीक है। अगर मैं बैकग्राउंड का कलर इसमें रेड करके आपको दिखाऊं एक बार तो इस तरीके की चीज़ें सेट है। बट देखो यार बात कुछ ऐसी है, यूज़र नेम एक अलग है और यूज़र मैसेज एक अलग है। तो मैं यहाँ पे चलूँगा सबसे पहले डॉट यूज़र नेम पे। सबसे पहले फंट के साइज़ को आप लोग इंक्रीज करोगे 1.5 रैम और टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज सेट करोगे इस तरीके से, ठीक है, कैपिटलाइज होना चाहिए। रिफ्रेश करोगे तो इस तरीके से A B C D X Y Z मुझे दिखाई दे रहा है। और इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, इसी के साथ साथ मैं टेक्स्ट का डेकोरेशन बिल्कुल नन करूँगा इसके अंदर। तो टेक्स्ट का जो भी डेकोरेशन होगा वो नन हो ठीक है, इस तरीके से रिफ्रेश करूँगा तो टेक्स्ट का डेकोरेशन बिल्कुल नहीं नहीं हुआ। इस प्रॉपर्टी को मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, यहाँ पे। तो देखो इसका नन नहीं हुआ, अभी भी करूँगा मैं इसको। और I don't know यार नन क्यों नहीं हो रहा इसका। अगर मैं इसको इम्पोर्टेंट करता तो नन होना चाहिए वो, ठीक है, बट ये नन नहीं हो रहा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे चलेंगे और यूज़र नेम का बेसिकली टेक्स्ट डेकोरेशन नन क्यों नहीं हो रहा, और A B C D X Y Z मन लिखा है तो इसका टेक्स्ट है वो बिल्कुल नन होना चाहिए। और होगा भी कैसे, क्योंकि ये जो एंकर टैग है ना, ये जो एंकर टैग है इसका टेक्स्ट डेकोरेशन मुझे यहाँ पे नन करना पड़ेगा, ठीक है, ना कि इसका। तो इसका मैं टेक्स्ट डेकोरेशन जिससे नन करूँगा, रिफ्रेश करूँगा, ऑलराइट, सो आप लोग देख सकते हो हो चुका है, ठीक है। सो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग सबसे पहले तो इसका फंट की फैमिली सेट करेंगे, गिल सेंस, ठीक है, इस तरीके से। और इसी के साथ साथ हम लोग टेक्स्ट ट्रांसफर कैपिटलाइज कर पाए और हम लोग फॉन्ट वेट इसमें बोल्ड सेट करेंगे इस तरीके से, रिफ्रेश करेंगे इस तरीके से। बट अगेन हम लोग इसकी फंट की साइज़ बहुत ही कम करेंगे, 1.2 रैम सेट करेंगे इस तरीके से। और इसी के साथ मुझे मैसेज भी सेट करना है, तो मैसेज क्या होगा, मैसेज भी कुछ ना कुछ मैसेज होगा, तो मैसेज भी हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा सबसे पहले क्या मैं लिखूँगा यहाँ पे, जो मेरा डॉट यूज़र नेम नहीं, इवेंचुअली वो यूज़र मैसेज क्या है, वो यूज़र मैसेज है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा डॉट यूज़र अंडरस्कोर मैसेज है, तो कुछ प्रॉपर्टी वो इसकी लेगा। तो मैं इसको कंप्लीट कॉपी करके एक बार तो यहाँ डाल देता हूँ और इस टेक्स्ट डेकोरेशन को मैं यहाँ से हटाऊँगा, कंट्रोल डी करके यहाँ से दोनों को मैं हटा दूँगा इस तरीके से, ठीक है। तो टेक्स्ट डेकोरेशन हमने यहाँ पे नन कर दिया और सिंपल इसको मैं रिफ्रेश करूँगा। सो आप लोग देखोगे इसकी फंड की साइज़ बहुत ही ज़्यादा कम है यार, ज़्यादा इनफैक्ट, तो पॉइंट नाइन रैम इसको सेट कर दूंगा इस तरीके से, ठीक है। सो ओके, और इसका जो कलर होगा वो हम लोग सेट करेंगे प्रॉपर, कौन सा कलर हम लोग लेके, हम लोग कलर इसका सेट कर देंगे कोई एक रैंडम सा पॉइंट सिक्स अगर मैं करता हूँ तो ये सेट हो जाएगा इस तरीके से। और इसी को मैं डुप्लीकेट कॉपी करके यहाँ पे लेके आता हूँ, इसका पॉइंट फाइव रैम कर देते हैं इस तरीके से। ऑल राइट, सो ये देखो प्रॉपरली सेट हो चुका है। बट इसमें मैं ये फंट फैमिली यूज़ नहीं करने वाला और मैं फंट वेट इसमें फंट फैमिली से लेकर लाइटर में इसको करूँगा इस तरीके से। लाइटर भी मैं नहीं करूँगा यार, मैं आ, मैं नहीं करूँगा, मैं इसमें लिखूँगा फंट की फैमिली एरियल वाली यूज़ कर लेता हूँ इस तरीके से। हाँ अब सही है और परफेक्ट दिखाई दे रहा है, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। और अगर मैं इस बैकग्राउंड को कलर को हटाऊं तो ये देखो मुझे कुछ इस तरीके से चीज़ दिखाई दे रही है। और यूज़र टेक्स्ट का मैं मार्जिन बॉटम से थोड़ा स्पेस सेट कर सकता हूँ ट्वेंटी पिक्सल ठीक है, इस तरह ऑल राइट, काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। मुझे फाइव पिक्सल अगर सेट करूँ मैं, फाइव पिक्सल पे चीज़ें सेट है ऑलमोस्ट, और अभी के लिए बेस्ट है मेरे लिए और ये चलेगा, ठीक है। और मैं चाहूँ तो इसका फ्रंट का साइज़ यूज़र नेम का पॉइंट फोर रैम और कर सकता था, और हाँ अभी सही है, पॉइंट थ्री रैम करता तो हाँ अभी भी सही है, ठीक है। क्या करेंगे हम लोग, हम लोग लिखेंगे जो मेरा यूजर टेक्स्ट है इसके अंदर मार्जिन सेट की जाएगी। सबसे पहले तो सेट की जाएगी यहाँ पे आके top to bottom left, basically zero and left to right आपकी ट्वेंटी पिक्सल सेट की जाएगी इस तरीके से। सो दैट्स इट, यही चाहिए, ठीक है। ये देखो प्रॉपरली यहाँ पे सेट हो चुकी है। अगर मैं मार्जिन बेसिकली राइट से लूँ इस इमेज की तो ये भी आप लोग कर सकते हो। मार्जिन राइट से मैं इसको ले लेता हूँ टेन पिक्सल का और सेव करूँगा मैं, तो देखो थोड़ा यहाँ पे गैप आ जाएगा, इसके बराबर में मुझे चाहिए तो ये भी इसके बराबर में नहीं है, लेकिन ये प्रॉपरली यहाँ पे सेट हो चुका है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बात आती है यहाँ पे डॉट की, तो ये डॉट मुझे बनाना, मतलब कोई यूज़र अभी एक्टिव है या फिर कोई यूज़र एक्टिव नहीं है वो मुझे दिखाओ, तो मैं डॉट उसके लिए क्लास ले रहा हूँ। विड्थ में इसकी लिखूंगा यहाँ पे आके टेन पिक्सल, मैंने काफ़ी ज़्यादा कर दी, इनफैक्ट हम लोग सेट करेंगे, हाइट भी टेन पिक्सल कर दी। और बैकग्राउंड का कलर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सी ग्रीन करेंगे, हम लोग यहाँ पे सी ग्रीन सेट करेंगे इस, या फिर ये जो स्प्रिंग ग्रीन है ये कर देंगे, ये देखो, ठीक है। और बॉर्डर की जो रेडियस होगी वो हम लोग लिख देंगे टेन पिक्सल नहीं, हम लोग लिख देंगे फिफ्टी परसेंट इस तरीके से। और इसी के साथ साथ ये फिफ्टी परसेंट हो चुका है। हम लोग इसमें बॉक्स शेडिंग भी सेट कर सकते हैं, हम लोग इसे लिख सकते हैं इसमें जीरो जीरो और टेन पिक्सल का इसमें ब्लर मैंने दे दूंगा और मैं ग्रीन कलर इसमें डाल दूंगा इस तरीके से। बट अगेन मैं इसको थोड़ा सा लाइट कर, करना चाहूँगा इस तरीके से। हाँ अब सही मुझे दिखाई दे रहा है इवेंचुअली, और इसको हम लोग थोड़ा सा डार्क करेंगे इस तरीके से, अब थोड़ा ठीक है, सिंपल, ठीक है। सो होप की चीज़ें क्लियर हैं और इतना हमारा काम हो चुका है और मैसेज वगैरह मुझे यहाँ पे प्रॉपरली दिखाई दे रहे हैं। अभी मैं एक काम और करूँगा, ये जो यूज़र है मैं मार्जिन बॉटम से, तो यार मैंने मार्जिन बॉटम से तो कोई स्पेस लिया नहीं था, मैं इसको मार्जिन बेसिकली क्या करूँगा, मैं मार्जिन को यहाँ पे इस बॉटम को हटा दूंगा मैं इस तरीके से, ठीक है। तो मैं लिखूँगा टॉप से कोई स्पेस नहीं चाहिए, टॉप से अगर मुझे कोई स्पेस चाहिए भी तो हम लोग बाद में ऐड करेंगे। मुझे लेफ्ट से ट्वेंटी पिक्सल का स्पेस चाहिए और बॉटम से बेसिकली फाइव पिक्सल का स्पेस चाहिए। अब देखो प्रॉपरली चीज़ें सेट हो चुकी है, इसके बराबर में है, ठीक है। ऑल राइट, इतना हमारा काम हो चुका है। अब अगर मैं मल्टीपल यूज़र्स को यहाँ पे ऐड कर दूँ, इस मल्टीपल यूज़र्स को मैं यहाँ से इस तरीके से डुप्लीकेट कॉपी करके यहाँ पे ऐड करता जाऊँ, और मैंने तीन ऐड कर दिए हैं इस तरीके से, तो ये देखो चिपक के आ रही हैं चीज़ें। तो मुझे चिपक के बिल्कुल यहाँ पे चीज़ें नहीं चाहिए, मैं थोड़ा सा इस पर स्पेस दूंगा और वो स्पेस दूंगा मैं ए के अंदर है, बेसिकली हमारा एंकर टैग है यहाँ पे। यहाँ पे देखो कोई कहीं भी मार्जिन ऐड नहीं की गई है, तो मैं लिख दूंगा margin top to bottom twenty pixel, left to right zero set कर दो। ये देखो ज़्यादा कर दी मैंने, और मैं इसको टेन पिक्सल सेट करूँगा इनफैक्ट, ठीक है, इस तरीके से। होप की चीज़ें क्लियर है, ठीक है। इतना हमारा काम हो चुका है। अब कल के दिन आपके मल्टीपल यूज़र यहाँ पे हो सकते हैं, तो हम लोग एक काम करेंगे, बेसिकली ऐसा होगा कि ऐसा अगर मैं मेरे कोड पे जाऊँ, ठीक है, और यहाँ पे जाके मतलब ये देखो काफ़ी हो सकते हैं, मैं चाहूँगी इस बॉक्स की विड्थ यहाँ तक रहे, मैक्स विड्थ, बाकी की मैक्स विड्थ इसमें, सॉरी हाइट, मैक्स हाइट इसमें नहीं रहे। तो जो लिस्ट यूज़र है इस पे जाऊँगा मैं, इसमें लिखूँगा मैक्स हाइट, ठीक है, और मैक्स हाइट में अगर कर दूँ सेवेंटी परसेंट, नॉट मैक्स विड्थ यार, मैक्स हाइट करनी थी मुझे यहाँ पे, मैक्स हाइट, और मैं सेव करूँगा और मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, ठीक है। तो देखो कोई यहाँ पे चेंजमेंट नहीं आया। और ऐसा कैसे हुआ, अगर मैं इसको सिक्सटी पिक्सल सेट करता तो देखो यहाँ पे चीज़ आ रही है, बट मैं इसको कर दूँगा यहाँ पे टू हंड्रेड पिक्सल इस तरीके से, और मैं रिफ्रेश करूँगा। इनफैक्ट मैं इसको थ्री हंड्रेड पिक्सल कर देता हूँ इस तरीके से। हाँ अब सही है। अब देखो एक बाहर जा रहा है इस तरीके से, है ना, वो बाहर नहीं जाना चाहिए। तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे आके ओवरफ्लो हिडन, ठीक है, ओवरफ्लो हिडन इस तरीके से, वो ओवरफ्लो हिडन हो चुका है। और ओवरफ्लो कंप्लीट हिडन नहीं, बेसिकली ओवरफ्लो हम लोग स्क्रॉल भी कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे डाल दूंगा ओवरफ्लो वाई बेसिकली स्क्रॉल इस तरीके से, और मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, ये देखो स्क्रॉल बार मेरे सामने आ चुका है, ठीक है। बट स्क्रॉल बार मुझे नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे डॉट लिस्ट यूज़र का जो भी स्क्रॉल वेब किट स्क्रॉल बार है, इसकी जो विड्थ होगी वो ज़ीरो कर दो और इसको रिफ्रेश कर दो, ये देख सकते हो। अब कितने भी यूज़र मेरे साथ हो सकते हैं, मैं इसमें जो कोई टेंशन नहीं है, मैं प्रॉपरली इसको सेट कर सकता हूँ। मैं एक काम करूँगा, सबसे पहले टॉप पे जाके जो मेरा बॉक्स है इसकी मैं विड्थ, सॉरी विड्थ नहीं, मुझे पैडिंग सेट करनी है, तो मैं ट्वेंटी फाइव पिक्सल सेट करूँगा इस तरीके से। हाँ अब सही है। तो ये देखो मल्टीपल यूज़र मेरे सामने हो सकते हैं और मैं बड़े आराम से इसको चैट वगैरह कर सकता हूँ। और हम लोग यहाँ पे पॉइंट वन सेट करेंगे इसका बॉक्स सेटिंग। हाँ अब सही है। तो गाइज़ हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट काम हो चुका है, ऑलमोस्ट नहीं बेसिकली कंप्लीट हो चुका है हमारा काम। और हमने यूज़र वाला अकाउंट यहाँ पे यूज़र जो अपना नाम वगैरह डालेगा वो हमने यहाँ पे बना के आपको दिखा दिया है। बेसिकली इसमें आप लोग चाहते हो कुछ इस तरीके से दिखाई दे तो इसमें टेक्स्ट वगैरह आप लोग यूज़ कर सकते हो। मैंने इसके अंदर गूगल फॉन्ट्स यूज़ कर रखा है, ठीक है, आप लोग कर लेना, तो मैं इसमें नहीं कर रहा हूँ। और that's end of videos guys, हमारा यूज़र वाला जो स्टैटिक पेज था वो बन चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ये जो कोड है ये कोड आपको कंप्लीट मिल जाएगा इसके पंद्रह एक या दो दिन के बाद में, ठीक है। तो that's end of videos guys, मिलते हैं नेक्स्ट में। तक के लिए thank you guys so much, take care, bye bye.